तो ये वो सामने पत्थर है जो सरस्वती रिवर को क्रॉस करने के लिए द्रौपदी के कहने पे भीम ने रखा था। ये उनके हाथों के निशान बने हुए लकीरें। ये है हिंदुस्तान की अंतिम दुकान mana village में, चाइना वाली साइड यूके बॉर्डर पे। तो वो हो रहा है जी अलकनंदा और सरस्वती का मेल। इधर वाली सरस्वती है और वो उधर से जो आ रही है वो अलकनंदा रिवर है। महाभारत यहीं कंपोज हुई है, श्री ganesh gufa mana में। और ये सारा औली विंटर्स में कहते हैं यहाँ पैर रखने की जगह भी नहीं होती है। वो है नंदा देवी पर्वत जो इंडिया की हाईएस्ट पीक है। आज सीधा China Border mana से लेके chandigarh तक हम जा रहे हैं। यहाँ से 14-15 घंटे की जर्नी और है अभी। तो नीचे है अलकनंदा रिवर सारा, और ये धारा देवी मंदिर का रास्ता। सुबह के 4 बज गए हैं, ऑलमोस्ट 16 घंटे 14 घंटे हो गए हैं ड्राइव करते हुए। Finally we are in Mana village, the last village of India in this side, Uttarakhand side. नीचे का व्यू दिखाते हैं आपको, चेक आउट the view. और जो भी यहाँ पे कुछ खास होगा वो दिखाएंगे। मतलब बिल्कुल पहाड़ों के बीचों बीच बना हुआ और व्यू बहुत खूबसूरत है। मतलब इस साइड अलग ही व्यू है बद्रीनाथ से आगे आगे। तो ये नीचे बह रही है अलकनंदा रिवर जो बद्रीनाथ भी जाती है सारी। और ये ऊंची ऊंची चोटियाँ, गाड़ियाँ गाड़ियाँ पार्क हुई हुई, सारे यहाँ घूमने आए हुए। वो सामने ITBP का कैंप है और ये सारा पार्किंग एरिया, और उधर है mana village, वो सामने जो घर दिख रहे हैं आपको, that is all Mana village. वहाँ चलते हैं अभी। Welcome to माना गाँव, SBI के द्वारा welcome किया जा रहा है आपका, स्वागतम। तो इस पॉइंट से mana village स्टार्ट है। नीचे वो ब्रिज देखिए कितना पुराना है। तो अभी हम जा रहे हैं माना, माना के हम यार नहीं, के हम यार नहीं। तो ये है माना की हाइट 10,133 फीट। तो ये घर देखो कितना पुराना है, कितना ब्यूटीफुल बना हुआ है पुराने स्टाइल में। वो देखो ऊपर छत पे रुई सुखा रखी है। तो बड़ा ही खूबसूरत सा विलेज है ये, बहुत ही पुराना और बहुत ही खूब। Thank you sir. बहुत ही पुरानी पुरानी हिस्टोरिक घर से बने हुए हैं, ओल्ड जैसे उस टाइम में थे। और काफ़ी ऑथेंटिक चीज़ें मिल रही हैं, लाइक ग्रीन टी और एक क्या था वो, केदार कड़वा, केदार कड़वा, वो हम लेके जाएंगे। काफ़ी लोग यहाँ से लेके जाते हैं। उससे क्या होता है, पेट की कोई भी प्रॉब्लम, रुको पहले, <laughs> पेट की कोई भी प्रॉब्लम और क्या ठीक करने को बोल रहा था, गैस, डायबिटीज़ है जिसको शुगर है, जिसको स्पेशली शुगर है, 3 महीने में ख़त्म। वेरी ब्यूटीफुल विलेज और बना बहुत अच्छी जगह पे हुआ है, लाइक पहाड़ों के बिल्कुल बीचों बीच, स्नो केप्ड माउंटेन्स में। ठंड भी है यहाँ पे ना, हवा चल रही है रात को, साफ हवा, शुद्ध प्योर। अभी हम लोग जा रहे हैं उस जगह पे जहाँ से सरस्वती रिवर है जो वो फ्लो करता है, शुरू होता है जहाँ से वो, उसका जो ओरिजिन है वो दिखाते हैं आप लोगों को। और लास्ट दुकान है जो इंडिया की, वहाँ पे। यहाँ पे आके अब 3 ऑप्शंस हैं, भीमपुल, सरस्वती धाम, केशव प्रयाग इस साइड है, गणेश गुफा और vyas gufa इस साइड है। इधर जाएंगे पहले। तो ये जा रहा है बहुत ही खूबसूरत सा रास्ता सरस्वती धाम की तरफ। पत्थर कितना क्या खतरनाक है ये बनाया हुआ। उधर जाना है शायद हमने। और नीचे रिवर, सरस्वती मंदिर तो आ गया। वो रही हिंदुस्तान की आखिरी दुकान, अंतिम दुकान। तो ये आ गया जी वाटरफॉल जहाँ से सरस्वती रिवर निकलता है। This is Saraswati river, ये पूरा फ्लो से निकल रहा है। यहाँ पे मंदिर भी बन रहा है एक। ये है सरस्वती रिवर। यहाँ पे काफ़ी कंस्ट्रक्शन चल रही है अभी, तो फ्लो देखिए आप। और वो हिंदुस्तान की अंतिम दुकान उधर भी पहुंच चुके हैं बिल्कुल उस पॉइंट पे जहाँ पे क्या कहते हैं सर, भीमपुल, जहाँ पे भीम के पाँव के निशान भी हैं। पांडव में से जो भीम था, महाभारत वाला भीम, भीम के पाँव के निशान ये सामने देख सकते हैं आप, बड़े बड़े बड़े। तो भीम काफ़ी विशाल था, तो पैरों के निशान भी काफ़ी होंगे बड़े। तो ये है सरस्वती वाटर। पाजी ले मैंने, मेरे को नहीं चाहिए, क्या करूँगा, एक ही बहुत है, एक बॉटल ले लो।
तेरे भी ले लूँ? ले लूँ?
सिग्निफिकेंस है सरस्वती जल का, you can read. और ये सारा सरस्वती जल। और इधर का व्यू चेकआउट कीजिए, इधर का व्यू दिखाता हूँ आपको। ये देखिए नीचे पानी का फ्लो, वहाँ जाके सरस्वती और अलकनंदा मिल रही हैं। ये सारा ऊपर से आना पड़ता है माना के लिए। ये सारा वो झरना, ये नीचे भीम के पाँव के निशान, और ये हिंदुस्तान की अंतिम दुकान। और इधर ट्रैक है वासुधारा ट्रैक, 5 किलोमीटर, जहाँ पे एक झरना है। ले लिया भाई ने पानी, ले लिया सरस्वती का वाटर। तो 5 पांडव थे, वो यहीं से निकल के गए थे आगे स्वर्ग लोक को।
चार पांडव तो रास्ते में मरते गए, मतलब जैसे भी आप लगा लीजिए। पांचवें पांडव जो युधिष्ठिर थे, सिर्फ वही पहुंच सके थे स्वर्ग लोक। यहाँ से 25 किलोमीटर आगे जहाँ स्वर्ग की सीढ़ियाँ बोलते हैं, बर्फ़ की सीढ़ियाँ, स्वर्ग लोक तक सिर्फ युधिष्ठिर पहुँच पाए थे। बाकी कर्ण, अर्जुन वगैरह सब रास्ते में ही ख़त्म होते गए। तो यहाँ का इतिहास ऐसा है इस जगह का, सरस्वती रिवर का। जब द्रौपदी थी जो, उन्होंने बोला था कि सरस्वती भी माता है तो मैं उनको उनमें से निकलूंगी नहीं, उनको लांग के नहीं निकलूंगी। तो यहाँ पे फिर एक पत्थर रखा था भीम ने, उस पत्थर पे अभी भी उनके हाथ के निशान है और वो पत्थर अभी भी मौजूद है जहाँ से वो निकल के जाते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, वो सामने पत्थर है जहाँ पे उनके हाथ के निशान है और पत्थर अभी भी मौजूद है सरस्वती रिवर के ऊपर। तो ये वो सामने पत्थर है जो सरस्वती रिवर को क्रॉस करने के लिए द्रौपदी के कहने पे भीम ने रखा था। ये उनके हाथों के निशान बने हुए लकीरें और वो उनके पाँव के निशान। तो ये क्रॉस करना था, सरस्वती बहती थी, अभी बहती है, तो ये पत्थर रखा था ताकि वो क्रॉस करके स्वर्ग लोक को जा सके। तो इसे भीम पुल भी कहते हैं क्योंकि ये पुल के ऊपर रखा हुआ है भीम ने। ये है हिंदुस्तान की अंतिम दुकान mana village में, चाइना वाली साइड, यूके बॉर्डर पे। और यही रास्ता मेरे पीछे जाता है स्वर्ग लोक को, जहाँ से 5 पांडव स्वर्ग लोक को गए थे, लेकिन सिर्फ युधिष्ठिर ही पहुँच पाया था, बाकी 4 के 4 पांडव रास्ते में ख़त्म हो गए थे। ठीक है जी। और ये है भीम पुल, जो पत्थर रखा था भीम ने सरस्वती रिवर को क्रॉस करने के लिए, वो अभी भी मौजूद है। पैरों के निशान भी मौजूद है और हाथों के निशान भी। तो ये है इस जगह की सिग्निफिकेंस। तो वो हो रहा है जी अलकनंदा और सरस्वती का मेल। इधर वाली सरस्वती है और वो उधर से जो आ रही है वो अलकनंदा रिवर है। mana में मिलती हैं यहाँ के। ये है जी ganesh gufa. The 18th epic and Mahabharat was composed here. Mahabharat यहीं कंपोज हुई है श्री गणेश गुफा mana में। ये इसका गेट है, ऊपर चलते हैं। ये सारा mana village पुराना बना हुआ है, बहुत ही प्यारा। और वो जो रोड देख रहे हैं आप ऊपर, वो टॉप पे, वो mana पास को जाती है, उसके लिए परमिशन चाहिए। China border. चल चल के फिर से वाट लगी, ट्रैकिंग होगी नीचे से ऊपर तक। और ये फिर देखिए भारत की आखिरी टी शॉप mana village. यहाँ पे सारी भारत की आखिरी दुकान है, चाय की दुकान है सारी। vyas gufa, वो देखिए। Please don't photograph inside the cave. Vyas पोथी, ये अंतिम दुकान। तो ये थी जी vyas gufa, जिन्होंने महाभारत लिखी है। मैंने अंदर पंडित जी से पूछा हुआ क्या था, जो नीचे आपको गणेश गुफा दिखाई है वहाँ पे गणेश जी बैठते थे, यहाँ पे व्यास जी, और यहाँ से वो बोलते थे, नीचे वो लिखते थे गणेश गुफा में बैठ के। ये मेरे को पंडित जी ने बताया तकरीबन 5000 साल पहले। तो यहाँ से वो बोलते थे और नीचे वहाँ वो लिखते थे दूसरी गुफा में। This is all Mana village. अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं। इनफ ऑफ mana.
माना कि हमने माना। <laughs> अब हम जा रहे हैं यहाँ से नेक्स्ट डेस्टिनेशन। भाजी केड़ी है? auli, auli जा रहे हैं असी, skiing capital of India. खैर वहाँ पे बर्फ़ तो नहीं है अभी, बर्फ़ में आना बेस्ट टाइम होता है, लेकिन हम वैसे ही जा रहे हैं, तो वहीं मिलते हैं। तो we are in Auli guys. ये सारा औली का एरिया है, वहाँ हमने गाड़ी पार्क की है। पीछे वो टॉप पे है ना जो, वो Skiing का एरिया है, वो विंटर्स में ओपन होता है, अभी बंद है क्योंकि वहाँ पे कुछ है ही नहीं। एक आर्टिफिशियल लेक बनी हुई है, वहाँ पे तुम जा सकते हो। सिर्फ एक केबल चेयर होती है जो जैसे वो रोपवे होता है उस पर जा सकते हो, वो भी बंद है। और यहाँ आर्मी एरिया के थ्रू जा सकते हो उनसे परमिशन लेके। तो ये सारा औली है मेरे आसपास। ये इधर का व्यू देखिए, वो सामने नंदा देवी पर्वत और ये सारा औली। विंटर्स में कहते हैं यहाँ पैर रखने की जगह भी नहीं होती है, बहुत ही ब्यूटीफुल है, मतलब पीसफुल वैली सी और आसपास पहाड़ ऊंचे ऊंचे, बहुत सुंदर है, मतलब मज़ा आ गया यहाँ पे आके। होम स्टेज हैं, रिजॉर्ट्स हैं, होटल्स हैं अच्छे अच्छे, बढ़िया है वैसे। This are Auli. ITBP का एरिया है, हेलीपैड बना हुआ है, आर्मी एरिया है, सारा देखने लायक जगह है। 16 किलोमीटर है जोशीमठ से ऊपर। सामने नंदा देवी पर्वत है, वो दिखाता हूँ आपको। माउंटेन्स देखना, सामने का व्यू। वो पहाड़ी है हेमकुंड साहिब की, वो बिल्कुल उधर, वो पीछे भैया ने बताया यहाँ पे औली में, वो हेमकुंड साहिब है उधर उस पहाड़ी में। ऊपर टॉप से रास्ता भी, उस टॉप से रास्ता भी दिखता है हेमकुंड साहिब का औली से। और जो वो पहाड़ी है ना सबसे स्पेशल, वो बिल्कुल टॉप पे, वो है नंदा देवी पर्वत, जो इंडिया की हाईएस्ट पीक है। कंचनजंगा तो ऐसा है, जंगा तो ऐसा है कि आधा इंडिया में आधा नेपाल में, लेकिन जो वो है मेरे पीछे, वो हाईएस्ट है नंदा देवी पर्वत इंडिया की, 25,000 फीट पे, वो वाली टॉप पे औली से दिखती है। ये सारा यहाँ का एरिया, आर्मी एरिया और ये रिजॉर्ट्स। वो पाजी खड़े हैं वहाँ पे।
डिस्कस कर रहे हो। लोग निकल रहे हैं यहाँ से ऋषिकेश की तरफ, क्योंकि यहाँ पे कुछ करने को ही नहीं है, कोई भी नहीं है, ना बंदा है ना बंदे की ज़ात, सब खाली पड़ा है। तो अभी हम जा रहे हैं यहाँ से ऋषिकेश। टाइम हो गया 3:30 बजे, 5-6 घंटे लगेंगे। तो अब निकल रहे हैं ऋषिकेश की तरफ औली से। तो अभी बज गए हैं 5 बजने में 10 मिनट, 5 बजने वाले हैं और हम लोग अभी पहुंचे हैं जोशीमठ से थोड़ा आगे। तो अभी जोशीमठ क्रॉस किया, 20-25 किलोमीटर ही हुए होंगे, और वापस जा रहे हैं श्रीनगर ऋषिकेश, ऋषिकेश से चंडीगढ़। तो आज हम शायद ये जर्नी पूरी कंप्लीट करेंगे चंडीगढ़ तक, China Border से Chandigarh on our way Auli, Badrinath सारा करके आज सीधा China Border mana से लेके चंडीगढ़ तक हम जा रहे हैं। यहाँ से 14-15 घंटे की जर्नी और है अभी। तो शाम के 5 बज गए, तो कोशिश रहेगी पहुंच जाए टाइम से और बढ़िया तरीके से आराम से जाएंगे, कोई चक्कर नहीं। रास्ते में एक आधा फूड ब्रेक लेंगे, बाकी डायरेक्ट चंडीगढ़। वो काफ़ी दिन हो गया और थक भी गए हैं थोड़ा ना पहाड़ों पे घूम घूम के। इस जगह पे खड़े हैं अभी अपन, पाजी गए हैं अंदर, उनका आज मंडे का फास्ट होता है, तो उनका 5 बजे कुछ उन्होंने करना था, वो करवा रहे हैं। और ये देखिए पताल गंगा ब्रिज, ये नीचे पताल गंगा है। वो राजी नीचे धारा देवी मंदिर, उस दिन भी आपको रात को दिखाया था। मंदिर अभी बंद है कह रहे हैं, टाइम काफ़ी लेट हो गया है, 8 बज गए हैं। ये सारा रास्ता जाता है धारा देवी मंदिर को, और वो रहा मंदिर, लाइटें जग रही हैं अलकनंदा रिवर के बीचों बीच। मैंने सोचा मैं आपको दर्शन करवा ही दूँ, इतनी पास आया हूँ, चाहे मंदिर बंद हो गया लेकिन बार बार से दर्शन करवा ही देता हूँ। आरती तो हो चुकी है तो दर्शन करवा देता हूँ, इतने करीब आके नहीं मुड़ना चाहिए। ये सारा मंदिर का रास्ता है जो जा रहा है। दुकानें हैं, कुछ दुकानें बंद है, कुछ खुली हुई हैं। ये मंदिर का मेन गेट है। तो नीचे है अलकनंदा रिवर सारा, और ये धारा देवी मंदिर का रास्ता। जय माता Dhara Devi. Do not promote I am. तो अभी उधर माथा टेक के आया हूँ मैं। ये बन रहा है शायद से अभी धारा देवी का मेन मंदिर। ये था जी धारा देवी मंदिर। इसको पांचवा धाम भी बोलते हैं। चौथे धाम के बाद केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री के बाद पांचवा धाम ये है। और ये पांचों धाम की जो है, चारों धाम की ये प्रोटेक्शन करता है। यहाँ पे धारा देवी है, मतलब उनका धड़ है, और जो नीचे का जिसको बोलते हैं सीस, और जो नीचे का हिस्सा है वो यहाँ पे कोई और मंदिर है वहाँ पे रखा हुआ है उकलेश्वर में। तो अभी हम हैं ऋषिकेश में, टाइम हो गया है 12 बजने में 10 मिनट, और लगेंगे 3 3.5 घंटे। 3:30 4 बजे तक हम चंडीगढ़ पहुंच जाएंगे। बट फिलहाल 12 बजने में 10 मिनट पे आप आए ऋषिकेश। 12-1 बजे चले थे mana से, और 2 बजे चले थे औली से। नॉन स्टॉप जर्नी चल रही है, बस एक बार रुक के खाना खाया था और मंदिर गया था मैं धारा देवी के, और अभी पहुंच गया ऋषिकेश। आगे चलते हैं, वापस जाके मिलते हैं आपसे।
ओहो क्या बताएं आपको, टाइम हो गया जी 4 बज गए पूरे। ये देखिए 4, सुबह के 4 बज गए हैं। ऑलमोस्ट 16 घंटे 14 घंटे हो गए हैं ड्राइव करते हुए, मतलब जर्नी को करते हुए। पाजी नु घर छड़ता पंचकुला, अब मैं वापस आ गया हूँ चंडीगढ़ अपने रूम पे। तो 4 बज गए हैं, 4:30 गूगल मैप बता रहा था। China Border से सीधा चंडीगढ़, बद्रीनाथ, औली, जोशीमठ, श्रीनगर, ऋषिकेश और फिर चंडीगढ़। लगभग 550 किलोमीटर। गूगल मैप पे अगर आप सर्च करेंगे ना माना से लेके चंडीगढ़ का डिस्टेंस, तो 545 550 किलोमीटर आएगा, जो कि हमने तय कर लिया है सुबह 4 बजे। तब भी एक स्माइल है चेहरे पे, कोई टेंशन नहीं जी, चलता रहता है हमेशा चिल मारने का। आपको पता है आपका भाई ऐसा ही है, जो एक बार चीज ठान ली कि हाँ राइड करनी है या ड्राइव करनी है तो आप करके रहीदा। फिर अगर आपको मेरी ये सीरीज़ पसंद आई सारी हेमकुंड साहिब वाली और बद्रीनाथ वाली, तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा के भुल चुक माफ़ करेओ। I will see you in my next vlog, signing off from Chandigarh. देख लीजिए सामने, यकीन नहीं आ रहा तो। ये आ गया जी घर अपना, और ये खड़ी अपनी बाइक। तो पूरे 4 बजे we are here, finally reach in the room. जैसे कि आप मेरी शक्ल से देख सकते हैं कितना थका हुआ हूँ, सो जाना चाहिए। अब 4:30 हो गए हैं, तो मैं जा रहा हूँ जी सोने। Bye bye, hasta la vista, signing off from Chandigarh, good bye.